चलिए बेटा, गुड इवनिंग, गुड आफ्टरनून सभी बच्चों को। हम लोगों ने बेटा बीओपी चैप्टर स्टार्ट किया था। आई होप किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। बीओपी में हमने कितने अकाउंट पढ़े थे बेटा? कितने अकाउंट पढ़े थे बीओपी में? हमने दो अकाउंट पढ़े थे। One is current account, another is capital account. जो मेरी एसेट लायबिलिटी पर इफेक्ट नहीं डालता वो करंट अकाउंट में आता है, और जो इफेक्ट डालता है वो कहां आता है? कैपिटल अकाउंट में। इसके अंदर तीन चीज थी, visible, invisible and unilateral transfer. यहां भी तीन चीज है बेटा, यहां भी तीन चीज है। One is investment, one is investment. अब बेटा इन्वेस्टमेंट क्या होती है बताइए? What do you mean by investment? Investment से आप क्या समझते हैं? बहुत जगहों पर इसे आपने पढ़ा है बेटा, बहुत जगहों पर इसे पढ़ा है। What do you mean by investment बताइए। इन्वेस्टमेंट से आप क्या समझते हैं राजा बेटा? इन्वेस्टमेंट से आप क्या समझते हैं राजा बेटा बताइए। इन्वेस्टमेंट से आप क्या समझते हैं? What do you mean by investment? सभी बच्चों के जवाब चाहिए बेटा मुझे। इन्वेस्टमेंट आपने मैक्रो का फर्स्ट चैप्टर देखा होगा या इन्वेस्टमेंट इससे पहले भी कहीं ना कहीं पढ़ी होगी। सौम्या का जवाब सबसे पहले आया, सर a process of capital formation. Capital formation के प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? इन्वेस्टमेंट कहते हैं। ठीक है, इन्वेस्टमेंट बेटा जनरली कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। एक होती है एफडीआई और एक होती है एफआईआई। एक होती है एफडीआई, एक होती है एफआईआई, जिसको कि पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट भी कह देते हैं। एफडीआई वो इन्वेस्टमेंट होती है जहां कंट्रोल ओवर एसेट्स होता है, कंट्रोल ओवर एसेट्स। ऐसी जगह आपने इन्वेस्ट करा जहां आपका कंट्रोल हो। और एफआईआई होती है no control over assets, no control over assets, no control over assets, जहां एसेट्स पर आपका कंट्रोल नहीं होता। दो तरह की इन्वेस्टमेंट। ठीक है, वेरी गुड वानी। पैसा इन्वेस्ट करना सुमित जी, कुछ भी कुछ भी सुमित भाई। तो दो तरह की इन्वेस्टमेंट है, वन इज एफडीआई, दूसरी एफआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। राजा बेटा बताइए, अगर विदेशी लोग हमारे देश में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, हमारे देश में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो क्रेडिट होगा या डेबिट होगा? विदेशी लोग हमारे देश में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, डेबिट होगा या क्रेडिट होगा? जल्दी। विदेशी लोग हमारे देश में पैसा लगा रहे हैं, डेबिट होगा या क्रेडिट? पैसा आ रहा है तो क्रेडिट होगा। इन्वेस्टमेंट है, और इन्वेस्टमेंट किसका पार्ट होता है? एसेट्स। इन्वेस्टमेंट क्या होती है बेटा अपने लिए? एसेट्स होती है। इन्वेस्टमेंट क्या होती है? एसेट्स होती है। इन्वेस्टमेंट क्या होती है? एसेट्स। और जब एसेट पर फर्क पड़ रहा है तो कौन से अकाउंट में आएगा? कैपिटल अकाउंट में आएगा। विदेशी कंपनी भारत में आ गई, विदेशी कंपनी ने भारत में इन्वेस्ट किया तो credit side of capital account.
और दूसरी होती है F I, foreign institutional investment, foreign institutional investment, जो कि क्या होती है बेटा? पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। कौन सी? पोर्टफोलियो। सर ये दोनों चीजें एक बार समझा दो, दोनों चीजें समझिएगा बेटा एक बार, दोनों समझाता हूं। देखिए ये इंडिया का बंदा है, ये इंडिया मान लीजिए, बंदा छोड़ो, ये इंडिया है और बेटा ये यूएसए है। यूएसए ने आकर यहां पर कोई कंपनी खड़ी करी, क्या करी बेटा? कोई कंपनी बनाई। कंपनी में कोई एसेट्स वगैरह तो होंगे नहीं होंगे? कंपनी में कोई एसेट्स वगैरह तो होंगे या नहीं होंगे? यूएसए कंपनी ने बेटा पैसा कहां लगाया? इंडिया में लगाया। यानी यूएसए के बंदे ने इंडिया में इन्वेस्ट करा, इन्वेस्ट करा तो इंडिया में पैसा आया। पैसा यानी कोई प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी तो खरीदेगा नहीं खरीदेगा, बिल्डिंग सिल्डिंग फर्नीचर वर्नीचर सब खरीदेगा। कंपनी सेटअप कर ली, इसने क्या कर ली? कंपनी सेटअप कर ली इंडिया में आकर, बड़े लेवल पर, इंडिविजुअल लेवल पर नहीं, बड़े लेवल। कंपनी आई तो मल्टीनेशनल कंपनी होगी भाई। अब इस एसेट्स, इस कंपनी के जो एसेट्स हैं, उस एसेट्स के प्राइस पर किसका कंट्रोल है? इसके प्राइस पर किसका कंट्रोल है बेटा? इनके प्राइस पर किसका कंट्रोल है? जो इसके एसेट्स हैं, जो इसके एसेट्स हैं, जो प्रॉपर्टी है इसकी, उस पर किसका कंट्रोल है? यूएसए की कंपनी ने भारत में पैसा लगाया, एसेट में पैसा करा, वो एसेट के मालिक कौन बन गए? यूएसए वाले। तो इसके प्राइस भी कौन तय करेगा बेटा? यूएसए वाले। यूएसए का कंट्रोल है, यानी यहां पर कंट्रोल है। अब एक और एग्जाम्पल लीजिएगा बेटा, ये इंडिया है, ये क्या है? इंडिया है। यूएसए में, यूएसए की किसी कंपनी ने इंडिया की कंपनी के शेयर खरीद लिए। क्या खरीद लिए? शेयर खरीद लिए। शेयर बेटा एक तरह की इन्वेस्टमेंट ही होती है, एक तरह की इन्वेस्टमेंट ही होती है। इसके प्राइस, इसके प्राइस पर कंट्रोल किसका होगा? इसके प्राइस पर कंट्रोल किसका होगा? यानी यूएसए की कंपनी ने किसी इंडिया की कंपनी के शेयर में पैसा लगाया, यूएसए के बंदे ने या यूएसए, यूएसए की कंपनी ने इंडिया की कंपनी में पैसा लगाया, प्राइस का कंट्रोल किसके हाथ में होगा? प्राइस का कंट्रोल किसके हाथ में होगा बेटा? अर्पित ने बेटा बिल्कुल गलत जवाब दिया, बिल्कुल गलत जवाब। किसी के हाथ में नहीं बेटा, मार्केट के हाथ में। कंट्रोल किसके हाथ में? मार्केट के हाथ में, शेयर बाजार के हाथ में होगा, किसी के हाथ में नहीं है बेटा। शेयर के दाम आपके हाथ में है क्या तय करने? आपके हाथ में नहीं है भाई। विदेश ने पैसा लगा दिया, आप भी पैसा लगाओगे, आपके हाथ में नहीं है, वो मार्केट के हाथ में है, शेयर बाजार के हाथ में है। यानी ऐसी इन्वेस्टमेंट, ये भी एसेट्स है, इन्वेस्टमेंट की जगह क्या लिख लूं? इन्वेस्टमेंट लिख लूं।
ऐसी इन्वेस्टमेंट जहाँ आपका कंट्रोल हो वो एफडीआई होती है, और जहाँ कंट्रोल ना हो वो पोर्टफोलियो या एफआईआई होती है। क्लियर हुआ? वेरी गुड मुस्कान सौम्य। बाकी जो इंडिया बोल रहे हैं सब गलत बोल रहे हैं, सब गलत बोल रहे हैं। राजा बेटा, शेयर में आप पैसा लगाओगे, कंपनी के हाथ में भी नहीं होता भाई, मार्केट में उस कंपनी की कितनी वैल्यू है उसके हिसाब से शेयर के दाम घटते बढ़ते हैं। क्लियर है? दोबारा देख लो बेटा, ऐसा एसेट्स या ऐसी इन्वेस्टमेंट जिस इन्वेस्टमेंट के, जिस इन्वेस्टमेंट पर आपका कंट्रोल हो वो हो जाती है एफडीआई, और जिस पर आपका कंट्रोल ना हो, यानी यूएसए वाले ने खरीदा लेकिन इसका कोई कंट्रोल नहीं है, तो ऐसी हो जाती है एफ फॉरेन या portfolio investment, FII foreign institutional investment, या इसको बोल देते हैं पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। जब ऐसी इन्वेस्टमेंट आपने करी हो जहाँ आपका कंट्रोल हो, सिंपल तौर पर ऐसी इन्वेस्टमेंट जहाँ आपका मालिकाना हक भी हो, आपका कंट्रोल भी हो, प्राइस भी आप ही तय करते हो, वो हो गई एफडीआई। और जहाँ आपका कंट्रोल ना हो, मालिक तो है आप लेकिन प्राइस पर आपका कंट्रोल नहीं है, तो बेटा वो हो जाएगी एफआईआई, वो हो जाएगी बेटा क्या, एफआईआई। क्लियर है? क्लियर है बेटा? किसी को उतारना तो उतार लीजिएगा। दूसरा, दूसरा देखिएगा, borrowing, borrowing and lending, borrowing and lending. अगर पैसा बोरो करके लाए हैं तो पैसा आया है पॉजिटिव, यानी क्रेडिट हुआ, लेकिन किसी को पैसा दिया है तो पैसा क्या हुआ है, गया है, गया है तो डेबिट यानी negative. Borrowing and lending, borrowing and lending, किसी से बोरो किया, बताइए बेटा, मैं किसी से पैसा मांग के लाया, बोरो कर कर लाया, क्या मेरी लायबिलिटी नहीं आई? मैंने किसी से पैसा मांगा है, क्या मेरी लायबिलिटी आई है या नहीं आई है? मेरा देश यानी भारत किसी से पैसा बोरो करता है, भारत किसी से यानी इंडिया किसी से पैसा बोरो करता है, लोन लेता है, क्या उसकी लायबिलिटी आएगी, उधारी आएगी या नहीं आएगी? आएगी। लेकिन बोरो कर कर पैसा आता है, आता है तो क्या होगा? Credit side, credit side of capital account. लेकिन बेटा लेंडिंग, अगर मैं किसी को लोन दे रहा हूँ, मैं किसी को लोन दे रहा हूँ, मैं किसी को लोन दे रहा हूँ, तो बेटा पैसा क्या होगा? जाएगा, जाएगा, लेकिन वो मेरा कौन बन जाएगा बेटा? एसेट्स बन जाएगा। मेरा कौन बन जाएगा? एसेट्स। जिसको मैं पैसा देता हूँ वो मेरा एसेट बन जाता है, और जिससे मैं पैसा लेता हूँ वो मेरी लायबिलिटी बन जाती है। बस इतना ध्यान रखिएगा ह्यूमैनिटीज वाले बच्चे, ह्यूमैनिटीज वाले बच्चे इस चीज का ध्यान रखिएगा विशेष। जिसको मैं पैसे देता हूँ वो मेरा कौन बन जाएगा? एसेट्स, डेटर बन जाएगा। और जिससे मैं पैसे लेता हूँ वो मेरा क्रेडिटर बन जाएगा, यानी लायबिलिटी आ जाएगी। कॉमर्स वाले बच्चे जानते हैं। तीसरा, change in, change in official Official reserve, change in official reserve. अब ऑफिशियल रिजर्व की बात यहां हो रही है, फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व। यहां कौन सा रिजर्व है बेटा? फॉरेन एक्सचेंज का रिजर्व। अब मुझे बताइए बेटा, दूसरे देश की करेंसी रखने का अधिकार किसके पास है? दूसरे देश की करेंसी रखने का अधिकार किसके पास है राजा बेटा? दूसरे देश की करेंसी रखने का अधिकार किसके पास है? कस्टोडियन ऑन फॉरेन एक्सचेंज कौन होता है? जल्दी बताइए। आरबीआई। वेरी गुड बेटा, संस्कृति, अर्पित, सौम्या, तन्नू। दूसरे देश की करेंसी रखने का अधिकार आरबीआई के पास है। राजा बेटा, आरबीआई के पास जो ऑफिशियल रिजर्व है, मान लो मैं आरबीआई हूं, मैं कौन हूं? आरबीआई। आरबीआई किसका बैंक होता है? गवर्नमेंट का बैंक होता नहीं होता? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बैंक है या नहीं है? बैंकर टू द गवर्नमेंट एक फंक्शन भी होता है। RBI is a banker to the government. तो बेटा आरबीआई के पास वो गुल्लक है। आरबीआई के पास क्या रखी हुई है बेटा? वो गुल्लक है। उस गुल्लक में वो फॉरेन एक्सचेंज रखता है बेटा। क्या रखता है? जो भी फॉरेन एक्सचेंज आता है उसके अंदर रख लेता है। अब राजा बताना, ये जो गुल्लक है, जो फॉरेन एक्सचेंज है, ये गुल्लक है, ये गुल्लक अगर इस गुल्लक में से पैसे कम हो रहे हैं तो क्या किया होगा मैंने? भारत गौर या इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया होगा? ये गवर्नमेंट का बैंक है आरबीआई, आरबीआई के पास ये गुल्लक है, इस गुल्लक से पैसा जा रहा है, यानी रिजर्व कम होता जा रहा है। तो बेटा क्या किया होगा मैंने? एक्सपोर्ट किया होगा या इंपोर्ट किया होगा? मेरे देश ने एक्सपोर्ट किया होगा या इंपोर्ट किया होगा? डेबिट तो है सौम्य, एक्सपोर्ट बढ़ रहा होगा या इंपोर्ट? इंपोर्ट। इंपोर्ट मतलब परचेज, इंपोर्ट मतलब परचेज। यानी अगर बेटा ये इंक्रीज होता है, अगर ये क्या होता है, इंक्रीज होता है, ये इंक्रीज होता है, तो यानी आपने क्या किया होगा? Purchase of assets, purchase of asset, कोई ना कोई एसेट आपने खरीदा होगा। लेकिन ये बेटा डिक्रीज होता है अगर, सॉरी डिक्रीज हो रहा, सॉरी डिक्रीज में परचेज है, डिक्रीज में परचेज है, लेकिन राजा बेटा ये गुल्लक क्या हो रही है अगर इंक्रीज हो रही है, ये गुल्लक क्या हो रही है अगर इंक्रीज हो रही है बेटा, इस गुल्लक में पैसा आए जा रहा है बेटा, पैसा आए जा रहा है, पैसा आए जा रहा है, गुल्लक बढ़ती जा रही है बेटा, गुल्लक क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। क्या किया होगा मैंने? सेल किया होगा, परचेज किया होगा, यानी एक्सपोर्ट किया होगा या इंपोर्ट किया होगा। अगर ये रिजर्व बढ़ रहा है तो एक्सपोर्ट किया होगा, रिजर्व घट रहा है तो इंपोर्ट किया होगा। क्लियर है बेटा यहां तक? हाँ जी सर, यहां तक बात क्लियर है। तो यहां क्या हुआ? Sale of Sale of assets, यानी आपने कोई ना कोई चीजें बेची होंगी, बेची यानी एक्सपोर्ट किया होगा, ठीक। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। तो यहां भी तीन पॉइंट हो गए, यहां भी तीन पॉइंट हो गए, यहां भी तीन पॉइंट, यहां भी तीन पॉइंट। इन दोनों अकाउंट को बैलेंस किया जाता है और जो बैलेंस बचता है वो बीओपी, और ये बीओपी कहां ट्रांसफर कर दिया जाता है? बीओपी का balance transfer to official reserve, official reserve, official reserve में इसको ट्रांसफर कर दिया जाता है। यानी Balance of Payment का पैसा किसके पास ट्रांसफर कर दिया जाता है बेटा? ऑफिशियल रिजर्व यानी आरबीआई के पास ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो क्या क्या पढ़ा बेटा मैंने कि फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है, पढ़ लिया, सॉरी फॉरेन एक्सचेंज कह रहा हूं, Balance of Payment systematic recording होती है, किसके बीच में? रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट, दो डेबिट और क्रेडिट के ऊपर ये बेस्ड होता है। दो अकाउंट होते हैं करंट और कैपिटल, एसेट्स पर अफेक्ट ना पड़े तो करंट, पड़े तो कैपिटल। यहां तीन अकाउंट आते हैं, visible, invisible and unilateral transfer, या investment, borrowing, lending and change in official reserve. यहां तक बात क्लियर है? यहां तक बात क्लियर है? बताइए। ये किसी को एग्जाम्पल उतारने हैं, या अगर ये किसी को एग्जाम्पल उतारने तो उतार लीजिए। ये इन्वेस्टमेंट कौन सी हो जाएगी बेटा? ये हो जाएगी एफडीआई, और ये इन्वेस्टमेंट हो जाएगी बेटा FII, portfolio investment, portfolio investment, investment. जल्दी से बेटा ये दोनों एग्जाम्पल उतार लीजिए, ये दोनों एग्जाम्पल उतार लीजिए अगर उतारने हैं तो। जल्दी से फटाफट उतारिए, फिर आगे की चर्चा करते हैं। कोई दिक्कत हो तो पूछिए, कोई दिक्कत हो तो पूछिए, फिर आगे चर्चा करते हैं।
It's 1442.
मुझे बताइए बेटा, हार्ड लग रहा है चैप्टर या टफ लग रहा है? मुझे बताइए हार्ड लग रहा है टफ लग रहा है? चैप्टर हार्ड है या टफ है? बताओ जल्दी से। चैप्टर हार्ड है या टफ है? आसान है बेटा चैप्टर। चलिए आपने एग्जाम्पल उतार लिए होंगे, मैं एग्जाम्पल को रब कर रहा हूं। आइए अब बात करते हैं बेटा टाइप्स की, बीओपी के टाइप्स की। बीओपी के दो टाइप्स होते हैं बेटा, one is equilibrium, इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम बेटा कब आता है? जब बीओपी का बैलेंस, जब बीओपी का बैलेंस इज इक्वल टू क्या हो जाए, बीओपी का बैलेंस इज इक्वल टू क्या हो जाए, जीरो। तन्नू कह रही सर अभी इतना तो टफ लग रहा है ना हार्ड लग रहा है, ठीक है। बीओपी का बैलेंस जीरो, यानी बेटा बीओपी जीरो है, इसका मतलब क्या? बीओपी जीरो है इसका मतलब क्या? अगर मैं कह रहा हूं मेरे बीओपी का आंसर जीरो आया है तो इसका मतलब क्या होगा बताइए मुझे। बीओपी का आंसर जीरो है इसका मतलब क्या रहा होगा? इतना सारा चैप्टर आपने पढ़ लिया, आपने ही बोला कि सर इजी लग रहा है, आपने ही बोला कि इजी लग रहा है, तो अब मुझे बताइए बीओपी का आंसर अगर जीरो आ रहा है तो क्या हुआ होगा? राजा बेटा जितना एक्सपोर्ट हुआ होगा उतना ही इंपोर्ट, यानी जितना पैसा बाहर गया उतना पैसा ही बेटा देश में आया। Export is equal to import, very good बेटा। यानी यहां पर क्या रहा होगा, एक्सपोर्ट किसके बराबर रहा होगा, export is equal to import. क्या मेरे ऑफिशियल रिजर्व में कोई मूवमेंट हुई होगी? यानी जब बैलेंस ऑफ पेमेंट जीरो आ गया, क्या मेरे ऑफिशियल रिजर्व, क्योंकि बीओपी का बैलेंस कहां ट्रांसफर होता है, ऑफिशियल रिजर्व में, क्या उसमें कोई मूवमेंट हुई होगी? क्या उसमें कोई मूवमेंट हुई होगी बेटा? जब बीओपी जीरो आ गया तो मूवमेंट क्या हुई होगी बैलेंस ऑफिशियल रिजर्व में? कुछ नहीं हुई होगी। एमसीक्यू क्वेश्चन ऐसे ही बन जाते हैं बेटा, एमसीक्यू क्वेश्चन ऐसे ही बन जाते हैं। लेकिन बेटा डिसइक्विलिब्रियम है, अगर डिसइक्विलिब्रियम क्या है बेटा, डिसइक्विलिब्रियम, यानी BOP is not equal to zero, BOP is not equal to zero. अगर बीओपी जीरो के बराबर है तो इक्विलिब्रियम, जीरो के बराबर नहीं है तो डिसइक्विलिब्रियम, जीरो के बराबर नहीं है तो डिसइक्विलिब्रियम। और राजा अगर कोई चीज जीरो नहीं है तो क्या रही होगी? अगर कोई चीज जीरो नहीं है तो क्या रही होगी? या तो बीओपी कोई पॉजिटिव नंबर होगा या बीओपी कोई नेगेटिव होगा, या तो जीरो से ज्यादा होगा या जीरो से कम होगा, या तो जीरो से ज्यादा होगा या जीरो से कम होगा। अगर प्लस में है तो बेटा यानी ये सरप्लस है, सरप्लस, और माइनस में है तो यानी क्या है, डेफिसिट। माइनस में है तो क्या है ये, डेफिसिट। और बेटा सरप्लस हमेशा कब आता है? जब export is greater than import, और यहां जब एक्सपोर्ट कम होगा इंपोर्ट ज्यादा होगा। अगर एक्सपोर्ट ज्यादा हो जाए तो सरप्लस और इंपोर्ट ज्यादा हो जाए तो डेफिसिट। तो यहां तो बेटा मेरा ऑफिशियल रिजर्व बढ़ेगा, जो ऑफिशियल रिजर्व है, ऑफिशियल रिजर्व ऑफिशियल रिजर्व बढ़ेगा, लेकिन यहां पर मेरा ऑफिशियल रिजर्व क्या होगा बेटा? ऑफिशियल रिजर्व, ऑफिशियल रिजर्व क्या होगा? घटेगा। ऑफिशियल रिजर्व क्या होगा? घटेगा। क्लियर है? क्लियर है यहां तक? यानी अगर बीओपी जीरो के बराबर आ जाए, बीओपी जीरो के बराबर कब आएगा? जब एक्सपोर्ट और इंपोर्ट बराबर आ जाएगा। जब एक्सपोर्ट इंपोर्ट बराबर होगा तो ऑफिशियल रिजर्व में कोई भी चेंज नहीं आएगा। लेकिन अगर बीओपी जीरो के बराबर नहीं है तो सिचुएशन हो जाएगी डिसइक्विलिब्रियम, यानी या तो एक्सपोर्ट ज्यादा हो सकता है या इंपोर्ट। एक्सपोर्ट ज्यादा हुआ तो पॉजिटिव यानी सरप्लस, इंपोर्ट ज्यादा हुआ तो नेगेटिव यानी डेफिसिट। और अगर बेटा सरप्लस है तो ऑफिशियल रिजर्व बड़ा होगा और डेफिसिट है तो ऑफिशियल रिजर्व घटा होगा। क्या कह रहे हो बेटा अमित भाई? बेटा एक्सपोर्ट कर कर रिजर्व नहीं बढ़ेगा क्या? बेटा अगर मेरे देश में एक्सपोर्ट बढ़ रहा है तो पैसा नहीं आएगा क्या दूसरे देश से? अमित भाई मैं दूसरे देश को सामान बेचूंगा तो दूसरे देश से पैसा आएगा नहीं आएगा, या फ्री में समाज सेवा करोगे? अमित भाई मेरा देश दूसरे देश को सामान बेचेगा, मोदी गवर्नमेंट ने बेटा वैक्सीन बेची, पैसा आएगा, आएगा तो बेटा फॉरेन एक्सचेंज में आएगा, रिजर्व बढ़ जाएगा। ठीक है सर। अब बेटा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक करते हैं, दैट इज आइटम्स। आइटम्स कह लो या फिर इनको क्या कह देते हैं, ट्रांजैक्शंस। आइटम्स कह लो या इनको क्या कह देते हैं, ट्रांजैक्शंस। इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक, इस चैप्टर का क्या है, लास्ट टॉपिक, आइटम और ट्रांजैक्शंस। आइटम और ट्रांजैक्शंस। देखिएगा दो आइटम है। पहला आइटम है ऑटोनॉमियस, ऑटोनॉमियस आइटम्स, और दूसरा है बेटा एकोमोडेटिंग, एकोमोडेटिंग। अब ऑटोनॉमस आइटम जो होती है वो क्यों करी जाती है? For, for making profit, for making profit. और ये ट्रांजैक्शन जो होती है बेटा ये इंडिपेंडेंट होती है, इंडिपेंडेंट ऑन बीओपी। और राजा बेटा ये ट्रांजैक्शन जो होती है बोथ अकाउंट में हो, सॉरी ऑटोनॉमस है बोथ, बोथ अकाउंट्स में, या इसे कह लो पहले तो अबव द लाइन, इसका नेचर क्या होता है, अबव द लाइन। और राजा बेटा यहां अकाउंट्स की बात करें तो दोनों अकाउंट्स आते हैं, करंट अकाउंट की ट्रांजैक्शंस भी और कैपिटल अकाउंट की ट्रांजैक्शंस भी।
दोनों अकाउंट की ट्रांजैक्शन यहाँ पर आती है। सर इतनी सारी चीज लिख दी, हमें तो सिर्फ समझ में नहीं आया, बाउंस बैक हो गया सर, ये तो क्या हो गया, ये बाउंस हो गया। सुनिएगा, मान लो बेटा आप इक्विलिब्रियम में आ गए, आपका देश किसमें है, इक्विलिब्रियम में है। इक्विलिब्रियम मतलब एक छोटा सा एग्जांपल मैं लेता हूँ, आपको पास होने के लिए थर्टी मार्क्स चाहिए। कितने मार्क्स चाहिए राजा? पास होने के लिए थर्टी मार्क्स चाहिए, या थर्टी थ्री मान लेते हैं, सौ में से थर्टी थ्री परसेंट मान लेते हैं, तो थर्टी थ्री आपका क्या हो गया, एक थर्टी थ्री एक आपका क्या होना चाहिए, टारगेट। आप जब पेपर देने गए हैं तो आपका पहला टारगेट क्या होना चाहिए, मान लो एमसीक्यू पेपर है आपका, आपका एमसीक्यू पेपर है, तो आपका पहला टारगेट क्या होना चाहिए कि आप कम से कम थर्टी थ्री एमसीक्यू तो सही कर दें। टारगेट यही होना चाहिए पहले तो। बोलिए बेटा, पहला टारगेट क्या होना चाहिए कि थर्टी थ्री क्वेश्चन सही करे या ऐसे तुक्का मारना शुरू कर दूँ पहले क्वेश्चन से? पहले क्वेश्चन से तुक्का मारूँगा सर मैं तो, अक्कड़ वक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ। पहला टारगेट है आपका कि आप थर्टी थ्री नंबर पर काम करें। मान लो अब आपको पता लग गया कि थर्टी थ्री आपका हो गया कि थर्टी थ्री हो गया, थर्टी थ्री मार्क्स क्वेश्चन सही हो गए, टारगेट सही कर लिया, पूरे क्वेश्चन थर्टी थ्री सही कर दिए। अब आप क्या करेंगे बेटा, नेगेटिव मार्किंग है नहीं, थर्टी थ्री क्वेश्चन सही हो गए, अब क्या करेंगे बेटा, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे नहीं करेंगे बताओ, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे नहीं करेंगे? अब थर्टी थ्री से ऊपर जितने भी आएँगे वो आपके सरप्लस होंगे या नहीं होंगे? थर्टी थ्री से ऊपर जो भी आएँगे वो आपके सरप्लस होंगे या नहीं होंगे? होंगे। अब थर्टी थ्री जब आ गए हैं, अब बताओ क्या आपके दिमाग में थर्टी थ्री चल रहा होगा? अब नहीं चल रहा होगा। जब आपने थर्टी थ्री अचीव कर लिया, जब थर्टी थ्री अचीव कर लिया, अब आप थर्टी थ्री के बारे में नहीं सोचेंगे, यानी ये इंडिपेंडेंट है। और उससे आगे की सोचेंगे तो अबव द लाइन, तो थर्टी थ्री को मैंने एक टारगेट बना लिया, उससे आगे जा रहे हैं, उससे आगे जाएँगे तो सरप्लस यानी प्रॉफिट होगा। और ट्रांजैक्शन तो कौन से अकाउंट में कर लो, कैपिटल अकाउंट की ट्रांजैक्शन कर लो, इसमें कर लो। अब दोबारा बेटा टॉपिक पर आ जाओ, दोबारा कहाँ पर आ जाओ, टॉपिक पर। सुनिएगा दोबारा, दोबारा सुनिएगा। अब मेरा देश इक्विलिब्रियम में आ गया, मेरा देश इक्विलिब्रियम में आ गया, अब क्या चाहेंगे आप? मेरा देश इक्विलिब्रियम में आ गया, जितना एक्सपोर्ट कर रहा था उतना इंपोर्ट कर रहा था, अब क्या चाहेंगे? एक अच्छे गवर्नमेंट के नाते आपके दिमाग में क्या आना चाहिए? जब एक्सपोर्ट इंपोर्ट बराबर आ जाए तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए राजा बेटा? आप अपना एक्सपोर्ट बढ़ाओगे या नहीं बढ़ाओगे? एक्सपोर्ट ज्यादा करेंगे। Very good Tannu, very good, अपना एक्सपोर्ट ज्यादा करेंगे। जब एक्सपोर्ट ज्यादा होगा तो प्रॉफिट भी क्या होगा? जब एक्सपोर्ट ज्यादा होगा तो प्रॉफिट भी क्या होगा?
प्रॉफिट भी क्या होगा जब एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा तो बढ़ेगा। तो ऐसी ट्रांजैक्शन जो प्रॉफिट कमाने के लिए की जाए, वो कौन सी होती है? ऑटोनॉमियस। और जब बेटा इक्विलिब्रियम में आ गया तो क्या मैं बीओपी के ऊपर डिपेंड रहूँगा? नहीं रहूँगा, खुला खेलूँगा भाई मैं। उसके बाद ये ट्रांजैक्शन बेटा बीओपी से ऊपर जा रही है तो अबव द ट्रांजैक्शन क्या होती है? अबव द ट्रांजैक्शन. और कोई सी ट्रांजैक्शन कर लो, चाहे करंट अकाउंट की कर लो, चाहे कैपिटल की कर लो। उसके बाद ये मेकिंग प्रॉफिट के लिए है, ये करेक्टिंग, करेक्टिंग बीओपी, ये बीओपी को सही करने के लिए की जाती है। बीओपी हो सकता है डेफिसिट में हो, बीओपी किसमें हो? डेफिसिट में हो। ऐसी ट्रांजैक्शन जो बीओपी को सही करने के लिए की जाए वो अकोमोडेटिंग, जो प्रॉफिट कमाने के लिए की जाए वो ऑटोनॉमियस। तो बेटा बीओपी मान लो डेफिसिट में था, आप पेपर देने बैठे, आपके 33 क्वेश्चन हो नहीं रहे हैं, दिमाग काम नहीं कर रहा, आपके 33 क्वेश्चन हो नहीं रहे हैं, तो क्या करोगे? पहला टारगेट है 33 करना, यानी अपने इक्विलिब्रियम को लाने की कोशिश करोगे। आपके देश में बेटा डेफिसिट चल रहा है और आप प्रॉफिट के बारे में सोच रहे हो। बेटा जो देश डेफिसिट में है वो पहले इक्विलिब्रियम के बारे में सोचेगा या प्रॉफिट के बारे में? बोलिए। जो देश डिसइक्विलिब्रियम में है यानी डेफिसिट में है तो वो प्रॉफिट के बारे में सोचेगा पहले या इक्विलिब्रियम के बारे में सोचेगा? वो तो ठीक है, पहले मुझे ये बताइए, अगर मैं डेफिसिट में हूँ यानी इंपोर्ट ज़्यादा हो रहा है मेरा, तो मैं पहले इक्विलिब्रियम में आना सोचूँगा या प्रॉफिट करना सोचूँगा? पहला टारगेट होगा इक्विलिब्रियम में आना, यानी बीओपी को सही करना। यानी अभी मैं बीओपी के ऊपर क्या हूँ? डिपेंड हूँ, डिपेंडेंट ऑन बीओपी, बीओपी के ऊपर डिपेंड हूँ। और बेटा जब मेरा इक्विलिब्रियम अभी नहीं आया तो मैं अबव द लाइन हूँ या बिलो द लाइन हूँ? मैं किसमें हूँ अभी? बिलो द लाइन. मैं कहाँ पर हूँ? बिलो द लाइन. दूसरा, यहाँ पर अगर मैं अकाउंट्स की बात करूँ तो सिर्फ़ एक ही अकाउंट की ट्रांजैक्शन, क्योंकि बेटा जब हमें अपने इक्विलिब्रियम यानी डेफिसिट को खत्म करना है तो बड़ी ट्रांजैक्शन करनी होगी। क्या करनी होगी? बड़ी ट्रांजैक्शन। और बड़ी ट्रांजैक्शन कहाँ पर होती है? कैपिटल अकाउंट में होती है। यह था छोटा सा टॉपिक। एक लास्ट में आपका, एक लास्ट में एक टॉपिक दे रखा होगा बैलेंस ऑफ़ ट्रेड, यही वाला टॉपिक है। विजिबल ट्रेड को ही बैलेंस ऑफ़ ट्रेड कहते हैं, विजिबल ट्रेड को ही बैलेंस ऑफ़ ट्रेड कहते हैं बेटा। अगर एक्सपोर्ट ज़्यादा है तो फेवरेबल ट्रेड, इंपोर्ट ज़्यादा है तो अनफेवरेबल ट्रेड। यह था बेटा नन्ना मुन्ना चैप्टर, ये था नन्ना मुन्ना चैप्टर। कल हम चर्चा करेंगे बेटा इसके क्वेश्चंस की। यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो बताइए, यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो बताइए। कल इसके क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे बेटा, कल हम इसके क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, ठीक है राजा बेटा? जल्दी से, छोटा सा चैप्टर है, नन्ना मुन्ना सा चैप्टर है, टफ है या इजी है? टफ है या इजी है? चलिए आज के लिए इतना ही करते हैं बेटा। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना, ठीक है? कल मुलाकात करेंगे इसी समय। Bye bye.